नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Klook एप्लीकेशन से फ़्लाइट टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी Klook एप्लीकेशन से फ़्लाइट टिकट बुक करना चाहते हैं तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आपको Klook एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गई जहां पर मैंने Klook एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गई जहां पर आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Klook एप्लीकेशन ओपन हो रही है और गई जहां पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन लोडिंग हो रही है। एप्लीकेशन लोडिंग होने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Klook एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप Klook एप्लीकेशन में फ़्लाइट टिकट को बुक करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऊपर की ओर ट्रांसपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको ट्रांसपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ट्रांसपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप फ्लाइट टिकट को बुक करना चाहते हैं तो गई जहां पर आपको ऊपर की ओर फ्लाइट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फ्लाइट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको सिंगल ट्रिप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप सिर्फ जाने का और आने का टिकट बुक करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको सिंगल ट्रिप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रिटर्न ट्रिप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जाने का और आने का एक साथ में टिकट बुक करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको रिटर्न ट्रिप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कहाँ से कहाँ तक टिकट बुक करना चाहते हैं उस सिटी को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं फ्रॉम के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। फ्रॉम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कहाँ तक टिकट बुक करना चाहते हैं उस सिटी को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ अहमदाबाद। अहमदाबाद सेलेक्ट करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैंने अहमदाबाद सिटी को सेलेक्ट कर लिया है। और गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप कहां तक टिकट बुक करना चाहते हैं उस सिटी को यहां पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहां पर मैं सेलेक्ट करता हूं पुणे। पुणे सेलेक्ट करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैंने पुणे को सेलेक्ट कर लिया है। और गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैं अहमदाबाद से पुणे तक टिकट बुक करना चाहता हूं। तो गई जहां पर मैंने सिटी को सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको जर्नी डेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप किस डेट पर यात्रा करना चाहते हैं उस डेट को यहां पर आपको सेलेक्ट करना है। और गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको डेट के अकॉर्डिंग यहां पर आपको प्राइस भी शो कर रही है। तो गई जहां पर मैं डेट को सेलेक्ट करता हूँ। डेट को सेलेक्ट करने के बाद गई जहां पर आपको क्लास का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहां पर मैंने इकोनॉमी क्लास को सेलेक्ट किया है।
इसके बाद गई जहाँ पर आपको सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सर्च हो रहा है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टाइमिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको अलग अलग फ़्लाइट शो कर रही है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस भी फ़्लाइट में टिकट बुक करना चाहते हैं उस फ़्लाइट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। इस फ़्लाइट को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फ़्लाइट डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फ़्लाइट की डिटेल को चेक कर सकते हैं और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पूरी डिटेल शो कर रही है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको चेकआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फ्लाइट टिकट को चेकआउट कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप टिकट के पूरी डिटेल को चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप पैसेंजर डिटेल को फिल करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको ऐड पैसेंजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो गई जहाँ पर मैंने पैसेंजर डिटेल को पहले से ही फिल करके रखा है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल को फिल करना है तो गई जहाँ पर मैं कॉन्टैक्ट डिटेल को फिल करता हूँ। कॉन्टैक्ट डिटेल को फिल करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कॉन्टैक्ट डिटेल को फिल कर लिया है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से कॉन्टैक्ट डिटेल को फिल कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लास्ट नेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर मैं लास्ट नेम को टाइप करता हूँ। इसके बाद गई जहाँ पर आपको कंट्री को सेलेक्ट करना है। कंट्री को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको फ़ोन नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर मैं फ़ोन नंबर को टाइप करता हूँ, फ़ोन नंबर को टाइप करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नेक्स्ट स्टेप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है। वेट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बुकिंग डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टिकट के प्राइस भी शो कर रही है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप बुकिंग डिटेल को चेक करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको क्लिक करना है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप बुकिंग डिटेल को चेक कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप किस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं मैनेज पेमेंट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। मैनेज पेमेंट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कार्ड नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको कार्ड नंबर को टाइप करना है।
इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक्सपिरेशन डेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको एक्सपिरेशन डेट को यहाँ पर आपको टाइप करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको सी वी वी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सी वी वी को टाइप करना है। इसके बाद गई जहाँ पर आपको सेव के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप ईजी तरीके से पेमेंट को पेड करने के बाद Klook एप्लीकेशन से फ़्लाइट टिकट को बुक कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप पेमेंट को पेड करने के बाद गई जहाँ पर आप ईजी तरीके से Klook एप्लीकेशन से फ़्लाइट टिकट को बुक कर सकते हैं।